Ooh, this is a good world. Okay, let's just pretend कि तुमने आवाज़ नहीं सुनी। सो I am CrayBatz and आज मैंने एक नया वर्ल्ड स्टार्ट किया है जिसमें मैं सर्वाइव करने वाला हूँ 100 days। एंड ये वर्ल्ड कोई ऐसा वैसा वर्ल्ड नहीं है, ये एक मैजिकल वर्ल्ड है जिसमें हर टाइप के मॉब्स हैं, ज़मीन से निकलते स्केलेटन से लेकर हवा में उड़ते ड्रैगन्स तक। यहाँ पर और भी ढेर सारे खतरे हैं एंड मुझे ऐसे खतरों में सर्वाइव करना है 100 days एंड कुछ ऑब्जेक्टिव क्लियर करने हैं, जैसे कि ढेर सारे ड्रैगन मारना है, let's say maybe 50। Second, dragon के अंडे चोरी करना है एंड थर्ड, अपने लिए एक full dragon steel armour set बनाना है। अगर मुझे ऐसा लगता है कि ये तीन ऑब्जेक्टिव बहुत जल्दी क्लियर हो जाएंगे तो मुझे नए ऑब्जेक्टिव सोचना है, लेकिन पूरे 100 days खाली नहीं बैठना है। So enjoy the video and like and subscribe करना मत भूलना। और ये वीडियो बनाने में मुझे बहुत टाइम लगा है, सो अगर आप कमेंट में मुझे बताते हो कि आपको वीडियो कैसा लगा तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा। आप ये भी बोल सकते हो कि ओ वो कॉइन ड्रैगन कितना क्यूट था, कुचू कुचू कुचू, समथिंग लाइक that. या सो मेरी अजीब से चिल्लाने की आवाज़ से वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या था वो? What the hell man? Wow, game start होने के 10 सेकंड में ही मैं 3 हार्ट पे आ गया। क्या ही प्रो प्लेयर हूँ मैं। सो मैंने अपनी सारी की सारी प्रोनेस पास की शीप पे दिखाई। फिर पास के ड्रैगन नेस्ट में पड़े गोल्ड को देख के मुझे थोड़ा लालच आ गया, तो मैंने यहाँ वहाँ देखा बट मुझे ड्रैगन कहीं नहीं दिखा। तो फट से मैंने जाके सारी की सारी चेस्ट लूट डाली। ओहो क्या बात है, मेरे को गेम स्टार्ट किए 5 मिनट भी नहीं हुआ और अभी से फुल आयरन आर्मर में। ओहो, अभी ऐसे ही मेरे को यहाँ वहाँ पड़े हुए डायमंड के आर्मर ढूंढना है। बट सबसे पहले I think थोड़ा सा वुड ले लेते हैं, पिकैक्स एंड एक्स बनाने का काम आएगा। ओह नो, बहुत गंदी जगह के पेड़ तोड़ रहा हूँ मैं। चुपचाप ये वाला पेड़ तोड़ के भागना पड़ेगा यहाँ से। वाह, किस्मत देख रहे हो मेरी, पहले एलिगेटर, फिर ड्रैगन एंड अब हाइड्रा। उसके पास जाऊंगा ना, वो पॉइजन की पिचकारी मारना शुरू कर देगा। मतलब बंदे के लिए हर टाइम होली चलती रहती है। एंड अगर उसको मारा तो उसका एक एक सिर पॉपअप होना शुरू हो जाएगा। पता नहीं सिर है कि व्हाट्सएप का मैसेज। सो I thought कि पहले दिन थोड़ा सा समझदारी वाले काम करते हैं, इसलिए मैंने फट से लकड़ियाँ कलेक्ट की एंड उसके उल्टे डायरेक्शन में भागना शुरू कर दिया। मेरे भागने का रीज़न एक और था, क्योंकि हाइड्रा के डायरेक्शन से मुझे पेड़ जलते दिखाई दे रहे थे, which means वहाँ पे ड्रैगन है। सो हाइड्रा और ड्रैगन से पहले दिन कौन उलझेगा? मैं तो नहीं उलझूंगा भाई। तो ड्रैगन के नेस्ट से चोरी किए हुए आयरन की मैंने पिकैक्स एंड एक्स बनाई, अपने लिए खाना पकाया एंड एक शील्ड बनाकर विलेज ढूंढने निकल गया। By the way, true story, iron तोड़ते टाइम मुझे एक सिल्वर फिश ने अटैक किया। पुलिस अभी तक पता लगा रही है कि वो सिल्वर फिश वहाँ पे क्या कर रही थी। कुछ लोगों का मानना है कि एंड पोर्टल की लाइफ से वो बोर हो गई एंड घर छोड़ के भाग गई। एनीवेज, तो रात हो चली थी एंड मेरे पास बेड नहीं था एंड पहले जो शीप को मैंने मारा था वो सारी अलग कलर की थी, तो मैंने तीनों को डाई लगाकर लाल कर दिया। पनौती किस्मत क्यों। फिर दूसरे दिन मैंने कुछ आयरन स्मेल्ट करके बाल्टी बनाई, because बाल्टी minecraft में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। एंड फिर विलेज ढूंढने निकल गया। थोड़ी दूर जाकर मुझे ये पंछी मिले। I had no idea वो फ्रेंडली है या नहीं, लेकिन जिस तरीके से वो उड़ते टाइम आवाज़ कर रहे थे भाई साहब किसी की भी सुन के फट जाए एंड कोई भी उनको सुन के नहीं बोलेगा कि यहाँ ये फ्रेंडली बीस्ट है। स्टिल मैं हिम्मत करके आगे गया because अगर मैं इनको टेम कर पाया तो मेरा विलेज ढूंढना बहुत ईजी हो जाएगा। लेकिन प्रॉब्लम ये थी कि I had no idea उनको टेम कैसे करना है। भाई तेरे को क्या चाहिए बताना, मेरे को क्या चाहिए? पेट खुजा के दूँ तेरा है कि शीप का मीट लाके तू क्या चाहिए, कैसे टेम होएगा बताना मेरे को। बहुत ट्राई किया लेकिन मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था उनको कैसे टेम करना है। सो मैं गिव अप करके आगे विलेज ढूंढने निकल गया। डे 3 वही घिसा पिटा रूटीन, यहाँ वहाँ घूम के विलेज ढूंढो। लेकिन आज कुछ अलग हुआ। आज मुझे चिकन दिखे तो विलेज ना मिलने का मैंने फ्रस्ट्रेशन उन पर निकाला एंड उनको फिर पका के मैंने खाया because <laughs> मेरा हंगर बार कम हो रहा था। यो साहब दोस्ती करोगे क्या? नोप, अपन चुपचाप उससे दूर भाग रहे हैं। नोप, उसने एक वार्निंग दे दी, अपन चुपचाप उसकी वार्निंग सुन के <laughs> उल्टी डायरेक्शन में भागेंगे। उल्टी डायरेक्शन में भागा तो था मैं, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि वहाँ मेरा कौन वेट कर रहा है। <gasps> गया मैं, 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 मर गया मैं, मर गया मैं, मर गया। ओ बच गया, ओ मैं बच गया भाई साहब, मैं बच गया। मेरी फटी पड़ी थी because पता नहीं ड्रैगन्स के पास अल्ट्रा इंस्टिंक्ट होती है कि क्या, लेकिन वो ब्लॉक्स के थ्रू तुमको डिटेक्ट कर सकते हैं एंड ड्रैगन ब्लॉक तोड़ सकते हैं। तो मैं जितना ज़्यादा नीचे खोद के जा सकता हूँ उतना नीचे गया, लेकिन मुझे वहाँ ये मिला। मतलब वाओ, ऊपर स्टेज 3 ड्रैगन, नीचे स्टेज 5 ड्रैगन। तुमने वो कहावत सुनी है, आगे कुआ पीछे खाई? तुमने तो वो कहावत सुनी है, मैं लिटरली वो कहावत जी रहा था। बट फिर तुम लोग बोलोगे कि भाई आगे पीछे की जगह लेफ्ट राइट चले जा, कहाँ जाऊँ? तुमने अपनी लाइफ में कभी इतनी बड़ी लावा लेक ओवरवर्ल्ड में देखी है? नहीं ना? ये देखो, मेरी तो समझ में नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ। फिर I thought बाहर में क्या ड्रैगन, लावा के पास ढेर सारे डायमंड होते हैं तो अपन डायमंड ढूंढने जाएंगे। लेकिन उस लेक का आधा चक्कर लगाने के बाद भी मुझे एक भी डायमंड नहीं मिला। लेकिन ये अजीब से और मिले एंड रिसर्च करके पता चला कि ये ऑलमोस्ट डायमंड जितनी स्ट्रांग है। तो I thought ठीक है, पूमा नहीं तो पूमू सही, इसी से आर्मर बना लेंगे। 2 दिन तक लगातार खोदने के बाद जब मुझे एक भी डायमंड नहीं मिला एंड मैं जब गिव अप करने ही वाला था, तब मुझे कुछ नहीं मिला। एंड मुझे मिलेगा भी कैसे, because जो मैं मॉड यूज़ कर रहा था उसने 12th level पे डीप स्लेट ब्लॉक जनरेट करके रखे थे, बट उस मॉड में डीप स्लेट डायमंड तो है ही नहीं। मतलब तुम दुनिया के अंत तक खोद डालो लेकिन तुमको डीप स्लेट डायमंड और कभी नहीं मिलेगा। सो मैंने मॉड्स में जाके डीप स्लेट जनरेशन को डिसेबल किया एंड वाला 5 मिनट में मुझे मेरा पहला डायमंड मिला। फिर डे 6 को बड़ी ही कंजूसी से एक टॉर्च यूज़ करके मैं जैसे तैसे सरफेस पर आया एंड थोड़ी देर में मुझे मेरा पहला विलेज मिला। फाइनली, बाप रे, इतनी मेहनत के बाद नाइस अचीवमेंट दे दो। अचीवमेंट लाइक चीज ही है। ए वेट, उसके हाथ में ब्रेड है, ए इधर दे। बंदे ने एक भी ब्रेड नहीं दी, तो मैंने उस विलेज का सारा हेबल चोरी कर लिया। लेकिन मैंने एक चीज़ नोटिस की कि इस विलेज के विलेजर्स को ये लोग गार्ड कर रहे हैं एंड अगर इनको पता चला कि मैं इन विलेजर्स के साथ क्या करने वाला हूँ, सो मे बी प्रॉब्लम हो सकती है। सो मैंने एक प्लान बनाया। मैंने सारे विलेजर्स को उनके घर के अंदर बंद किया एंड एक सीक्रेट बेस बनाया सो that इनको पता ही नहीं चले इनके विलेज में क्या चल रहा है।
हाँ, पिकैक्स बनाते टाइम स्ट्रगल देख रहे हो एक इंसान का। Anyways, day 7, hopefully the lucky day, because मैंने डीप स्लेट जनरेशन बंद कर दिया था तो मुझे डेफिनेटली डायमंड मिलने ही वाला था, बट मुझे ये मिला।
अच्छी बात यह है कि पॉइजन वाली नहीं है, सो अपन थोड़ा रिलैक्स कर सकते हैं। ए ए ए ए ए ए ए रिलैक्स का यह मतलब नहीं कि गोदी में आके बैठोगे।
उस डंजन में स्पाइडर एंड ज़ॉम्बी के स्पॉनर थे, तो मेरा प्लान तो था एक्सपी फार्म बनाने का, लेकिन वो हो नहीं पाया because थोड़े से मॉब स्पॉन करने के बाद वो स्पॉनर टूट गए। बट कुछ भी बोलो, उस डंजन का दरवाज़ा बहुत ही कूल था।
क्या मैं इसको घर पे लेके जा सकता हूँ? ओ नो, गायब भी हो गए तो। <laughs>
डे 8 को मैं गार्ड से छुपते छुपाते बीच तक गया सो that वहाँ पे शुगर केन प्लांट कर सकूँ, लेकिन वहाँ तो मेरा कोई और ही वेट कर रहा था।
आजा रे भाई साहब, बड़ा ही चालू बंदा है यार, कब से ट्राई कर रहा हूँ उसको अलावा में लाने का, लेकिन आ ही नहीं रहा बंदा। कैसे करने का अभी? भाई अभी क्यों आया ये मेरे पास? What the hell, man?
मैंने बहुत ट्राई किया उसके बाद उसको लावा तक ले जाने का, लेकिन बंदे को खेतों के पानी में ही मज़ा आ रहा था। सो मैंने फट से एक बो बनाया एंड सिर्फ 4 एरो लगे उसके मारने में।
2 स्केल दिया है बंदे ने, मतलब इतने में तो एक पैर का मोजा भी नहीं बनेगा।
बट ठीक है, I was happy कि मैंने सी सरपेंट को मारा। तो खुशी खुशी मैं माइनिंग पे निकल गया एंड इस बार तो भाई सोच के ही रखा था कि डायमंड लेकर ही वापस आऊँगा। डायमंड तो मिला, लेकिन उसके साथ साथ <laughs> 655.7 किलो का ड्रैगन भी मिला। तो मैंने चुपचाप वो एक डायमंड तोड़ा एंड बिना पीछे मुड़े सरफेस पे दौड़ा एंड अगले दिन बिना पीछे मुड़े उस विलेज से जितना दूर हो सके उतना दूर चला गया।
मेरे को मेरा ऐसा कैमरा एंगल रखना पड़ रहा है सो that दूर से मैं सी सरपेंट को देख लूँ एंड फिर उस डायरेक्शन से कल्टी हो जाऊँ। <laughs> अभी तक तो वो नो, ये कहाँ से आया भाई? अभी तक क्यों नहीं दिखा मुझे ये?
I thought मेरा दी एंड है, बट लकीली मुझे सामने एक सरफेस मिली एंड सी सरपेंट ने भी पानी से बाहर डाइव नहीं मारी। बट अभी प्रॉब्लम ये थी कि उस छोटे से पहाड़ पे मैं अटक गया था because I had no idea वो कहाँ पर है। लास्ट टाइम तो मैं लकी था, नेक्स्ट टाइम बिल्कुल नहीं रहूँगा।
ओ I have a plan. तो ये जो बेबी सील है ना, इनको अपन पानी में धक्का देंगे and let's see sea serpent इन पे अटैक करता है कि नहीं। अगर किया तो अपन को पता चल जाएगा उसकी लोकेशन क्या है <laughs> एंड अपन उसकी उल्टी डायरेक्शन से भागेंगे। अभी तुम बोलोगे कि यार इतनी क्यूट से एनिमल को तू ऐसे कैसे कर सकता है, बट इस वर्ल्ड में सिर्फ एक ही क्यूट इंसान रह सकता है, या तो वो या तो मैं। एंड मेरा 100 डेज से पहले मरने का बिल्कुल भी प्लान नहीं है। Bye bye. Okay, बढ़िया से तैर रहा है, मतलब वहाँ सी सरपेंट नहीं है। नाइस।
वाह, ट्रिक काम कर गई। <laughs> तो वहाँ से तो बच के भाग गया, लेकिन रात को एक और सी सरपेंट आ गया।
आजा भाई जल्दी, एक बोट पे बैठा था मैं देखो। अरे चढ़ के ही नहीं हो रहा इससे तो। <laughs> क्या बंदा है ये। ओ शिट, वो नीचे आ गया ये। भाई ब्लॉक तोड़ के तो नहीं आते ना?
ऐसा लग तो नहीं रहा था कि वो ब्लॉक तोड़ के ऊपर आएगा, लेकिन मतलब अजीब सी फीलिंग आ रही थी कि एक सी सरपेंट मुझे आइस के थ्रू ट्रेस कर रहा है। सो I thought अपन चुपचाप पहाड़ के ऊपर जाके बैठेंगे।
बंदा लिटरली अभी तक वहीं पे बैठा हुआ है।
क्या करने का? ओके what if यहाँ से कूद के मैं उधर गया तो उसको पता ही नहीं चलेगा, राइट? ओके ठीक है, अभी तक वहीं पे है, उसको वही लग रहा है कि मैं पहाड़ के ऊपर खड़ा हूँ। Nice, let's go let's go let's go, finally let's go. और है कौन है भाई तुम यार, ऐसे स्वागत कर रहे हो मेरा, हद हो गई। ये इसकी स्किन अलग क्यों है? एंड ये कौन है? हेलो, क्या चल रहा है यहाँ पे?
I had no idea वो कौन था, लेकिन ठीक है, देखती सी अटैक नहीं कर रहा था तो एटलीस्ट वो हॉस्टाइल मॉब नहीं है, लेकिन मारने पे भाग भी नहीं रहा था। सो I got confuse कि एग्जैक्टली है क्या चीज़ वो। फिर निकला तो था मैं विलेज ढूंढने, लेकिन रास्ते में मुझे एक कौवा मिल गया। सो मैं उसको चेज करने लगा because कौवे से फेदर मिलता है, फेदर से एरो बनते हैं एंड मुझे एरो की बहुत ज़रूरत थी। बहुत लंबी चेज के बाद फाइनली मैंने उसको मार गिराया एंड उससे मुझे एक फेदर मिला। ये एंड यार बाय the way अगले दिन की सुबह भी हो गई। तो 10वें दिन एज यूजुअल मैं विलेज ढूंढता घूम रहा था, लेकिन मुझे एक माइनशाफ्ट मिली तो मैं उसमें कूद गया because mineshaft equals diamonds.
Oh diamond and mending, nice. Coin dragon, what? I have no idea क्या है, लेकिन मेरी अंदर से इच्छा हो रही है उसको लेने की। सो ठीक है, ले लेंगे अपन।
Good decision. वो इतने क्यूट दिखते हैं ना, ओ देखो कितने मस्त पंख फड़फड़ाते हैं उनके। <laughs> एनीवेज, माइनशाफ्ट के पास ही मुझे एक ड्रैगन का स्केलेटन मिला, तो मैंने उसकी सारी बोन्स कलेक्ट की एंड अपने लिए एक लेजेंडरी वेपन बनाया।
आ ये ट्राइडेंट, बट इसने इसको गन की तरह क्यों पकड़ के रखा है भाई? ओ ट्राइडेंट जैसे काम करता है। ओके, इसके लिए मुझे एक रिटर्न 3 ढूंढना पड़ेगा।
ओके, I know कि नॉर्मल minecraft में ट्राइडेंट पे लॉयल्टी लगता है, लेकिन देखो मैंने इतना ज़्यादा RLCraft खेला है कि मुझे उसी के एन्चेंट याद रहते हैं एंड minecraft में मुझे आज तक कभी ट्राइडेंट मिला ही नहीं, सो मुझे कैसे पता रहेगा उसके एन्चेंट कौन कौन से हैं।
बाय the way, ये बिल्डिंग वही है ना जो वहाँ पे आइस स्पाइक बायो में मिली थी, जहाँ पे अपन सी सरपेंट से खुद की जान बचा रहे थे। यहाँ क्या कर रही है ये? तीसरा ड्रैगन का चल क्या रहा है भाई? ये बिल्डिंग के आसपास इतने ड्रैगन क्यों मरे पड़े हैं? व्हाट? चौथा ड्रैगन, what भाई क्या चल क्या रहा है?
वो सीन देख के पहले तो मेरी फटी, फिर मेरे दिमाग में आया कि अरे यार इतनी सारी ड्रैगन बोन वेस्ट हो जाएगी। सो I thought कि ठीक है, जो होगा देखा जाएगा, अपन अभी फ़िलहाल ड्रैगन बोन पे फोकस करते हैं। लेकिन वो एलिगेटर फोकस करने दे तो ना।
ए वेट अ मिनट, मैं डर क्यों रहा हूँ? मेरे पास ट्राइडेंट है ना, इधर। Nice, Poseidon god of the seas. Oh no, oh no, उसने अपने दोस्त को ला लिया। शिट, कहाँ से आया उसका दोस्त? भाई उसका पड़ोसी भी आके क्या चल रहा है ये? <laughs> मैंने एक ट्राइडेंट मारा तो पूरा खानदान ला रहे हो मेरे पीछे।
लेकिन जैसे जैसे मैं सारी ड्रैगन बोन कलेक्ट करके आगे बढ़ा एंड रात को फाइनली मुझे विलेज मिल गया। थोड़ी सी डिफिकल्ट कंडीशन में मिला जहाँ पे किसी भी समय मेरा वर्ल्ड डिलीट हो सकता था, बट वाओ, उस विलेज के गार्ड्स ने टाइम पे आके मेरी जान बचा ली।
ये हुई ना बात, टीम वर्क, यूहू। ओए कहाँ भाग रहे हो? ओए मेरे को यहाँ अकेला मत छोड़ो। ओए अरे बाप रे क्या तेज दौड़ते लोग।
अरे कैसे गधे लोग रे बाबा।
सब एक दूसरे को मार रहे हैं। वो जैसे भी है उन्होंने मेरी जान बचाई है, सो मैंने उनको अपने काम पे छोड़ दिया एंड विलेज एक्सप्लोर करने लगा। एंड वहाँ पर मुझे एक रिसर्चर का घर मिला जो कि मॉन्स्टर्स पे रिसर्च कर रहा था। सो I thought चलो उसकी थोड़ी हेल्प कर देते हैं। सुबह मैंने देखा कि कुछ गार्ड ज़ॉम्बी में कन्वर्ट हो गए, सो उनको मैंने रिसर्चर के घर पे रख दिया because I was curious कि उनको विलेजर में कन्वर्ट करने के बाद वो गार्ड रहेंगे या फिर नॉर्मल विलेजर जिनको मैं जॉब असाइन कर सकता हूँ। फिर मैंने एक अपने लिए अच्छा सा घर ढूंढा एंड अंडरग्राउंड बंकर पे काम स्टार्ट कर दिया। डे 12 को भी मैं बंकर पे ही काम करता रहा एंड डे 13 को विलेज के सारे विलेजर से मिल के आया, जस्ट उनको बताने के लिए कि थोड़े दिन बाद उनका जॉब चेंज होने वाला है एंड ये विलेज अभी मेरा है। एंड फिर डे 14 हुआ एंड मेरे विलेज में एक मेहमान आया। अभी I know कि मेहमान भगवान होते हैं, लेकिन मैं ऐसे मेहमान का क्या करूं जो मेरे फ्यूचर एम्प्लॉय के सिर पे लिटरली मौत बन के घूम रहा है। फिर मुझे याद आया कहीं तो मैंने पढ़ा था अपने सामान एवं गाड़ी की सुरक्षा स्वयं करे। And come on man, parking ticket पे तुम ये लिख रहे हो, अगर हम ही सुरक्षा करनी तो तुमको 25 रुपये किस चीज़ की दे रहे हैं। एनीवेज, तो उस कोट से इंस्पायर्ड होके मैंने अपना क्रॉसबो उठाया एंड उस ड्रैगन को दे मारा। या उसको वो बिल्कुल पसंद नहीं आया। उसको इतना ज़्यादा पसंद नहीं आया कि उसने अपने लाइफ का मिशन ही बना लिया कि मेरे बंकर को खोद के रहना है। अभी प्रॉब्लम ये थी कि मेरे पास एरोज की कमी थी एंड उसे क्लोज रेंज फाइट तो मैं लेने को रेडी नहीं था। सो मैंने ढेर सारे थ्रोइंग एक्स बनाए, लेकिन बंदा मेरा लॉन खराब करके सोने चला गया।
बड़ा ही अजीब बंदा है, फाइट के बीचों बीच सोने चला गया। बाय the way अच्छी हैबिट है, ठीक है, तुम सब ने फॉलो करना चाहिए। छोटे बच्चों ने चुपचाप 2 बजे सोने चले जाना चाहिए।
अभी I knew कि वो बंदा मेरे विलेज को ऐसे ही छोड़ने नहीं वाला है। 8 घंटे की स्लीप लेके वो पक्का दूसरे दिन वापस आएगा। सो मुझे अपने विलेजर्स को उससे बचाना था, इसलिए मैं एक एक करके सारे विलेजर्स को अपने बंकर में एक सेफ जगह पे ले जाने लगा। कुछ विलेजर नहीं आ पाए because वो दिमाग से पैदल थे, लेकिन फाइनली मैं 2 विलेजर को सेव कर पाया एंड 2 ही काफ़ी है पूरा सिविलाइजेशन खड़ा करने के लिए। अभी ड्रैगन के लिए मेरे दिमाग में एक प्लान था। You know कि ड्रैगन हर एक ब्लॉक तोड़ सकते हैं। वेल, 2 चीज़ है जो ड्रैगन नहीं तोड़ सकते। पहला है चेन लाइन एंड दूसरा है उन्हीं की बोन से बनी हुई वॉल। सो I thought कि क्यों ना उन दोनों को यूज़ किया जाए ड्रैगन को ट्रैप करने के लिए, because मैं उतना स्ट्रांग बिल्कुल नहीं था कि उससे लड़के उसको मार सकूं। So what's the best thing, उसको ट्रैप कर दो।
आया तो यहीं कहीं पे था ना वो, कहाँ गया? ओ रहा, ओके ठीक है। I hope ये प्री एप्पल वेस्ट ना हो जाए मेरा, बट ठीक है। अभी देखो उसको मुझे ज़मीन पे उतारना है because उतने ऊपर उड़ेगा तो कुछ होगा नहीं। इधर नाइस, ओके आजा पीछे पीछे। सो प्लान is कि उसको मेरे पीछे पीछे लाना है एंड होप करना है कि वो नीचे उतरे एंड उस टाइम पे अपन उसको चेन पहना के भाग जाएंगे वहाँ से। अरे यार बट ये आइस क्यों हट रही है यहाँ से?
ओके ओके ठीक है, बची गई और नाइस नाइस। ओए भाई साहब शेर क्यों है मेरे सामने? What the hell? Shit, मैंने बहुत बड़ी गलती कर दी पानी में कूद के, बहुत बड़ी गलती कर दी। ओए ऑक्सीजन प्लीज काम कर जा, प्लीज प्लीज काम कर जा। ओ ओके, ऊपर पिघल गया, नाइस। ओके नहीं नहीं पिघला, <laughs> बर्फ ही है। वेट ओके, कहाँ गया ये? व्हाट? ठीक है, कहीं दूर तो नहीं गया होगा, वो रहा। Okay let's go. Oh no, देख लिया उसने मुझे। Please please please. ए भाई साहब क्या हो रहा है ये? क्या बर्फ क्यों लगा के रखा है मेरे ऊपर? ओके इधर आ, अब तो करके रहूंगा मैं, इधर। ओ बच गया बच गया बच गया बच गया, बच गया, ओ बच गए, नाइस। फाइनली बंदा ट्रैप हो गया।
I thought कि ड्रैगन को ट्रैप करना ही इनफ रहेगा, लेकिन नहीं, <laughs> उसकी पोजीशन भी मैटर करती है, क्योंकि गलती से मैंने उस ड्रैगन को अपने घर के एग्जैक्टली पीछे बांधा था। तो हर बार जब भी मैं घर से बाहर निकलता था उसका आइस छोड़ना शुरू हो जाता था। हाय भगवान, मेरे लॉन का पूरा सत्यानाश कर दिया बंदे ने। मैं उससे इतना ज़्यादा परेशान हो गया था ना कि मुझे लिटरली अपने बंकर में एक फार्म बनाना पड़ा।
भाई जब तुमको minecraft का नया अपडेट पता है क्या? शिफ्ट राइट क्लिक करके अगर तुम क्रॉप तोड़ोगे तो सीड ऑटोमेटिकली प्लांट हो जाएंगे।
डे 17 को आजू बाजू के थोड़े पेड़ काट के मैंने वुड कलेक्ट किया, उनसे चेस्ट बना के अपनी सारी इन्वेंट्री ऑर्गेनाइज की एंड फिर माइनिंग पे निकल गया। इस बार मुझे बहुत सारे, मतलब बहुत सारे डायमंड्स मिले एंड एक स्पॉनर भी मिला, बट वो मेरे घर से बहुत दूर था, इसलिए उसको वहीं पे छोड़ के मैं आगे बढ़ गया।
ओए ये कौन है? दो एक्स, ओके ठीक है। ओए क्या गंदा मारा, 4 हार्ट एक बार में, बाप रे। कॉकरोच लावा सर्वाइव करता है कि?
ओके देखो, लोग बोलते हैं कि कॉकरोच एक न्यूक्लियर अटैक सर्वाइव कर सकता है। I was just curious कि वो लावा में सर्वाइव करता है या नहीं।
ओए यार भाग गया।
I guess we will never know. Day 23 को जितनी बोन्स कलेक्ट की थी उससे मैंने फार्मिंग की एंड गया तो था मैं लकड़ी कलेक्ट करने, लेकिन बंदे ने फिर से मुझे फ्रीज कर दिया एंड इस बार तो हेलमेट भी तोड़ दिया।
यार इसका कुछ तो करना पड़ता है। क्या है ये, क्या एंट्रेंस बना के रखी इसने मेरे घर की?
तो सबसे पहले तो मैंने full diamond and blue geode armour बनाया एंड डायमंड आर्मर को साइड में रख दिया, because जब तक वो ड्रैगन जिंदा है तब तक बेवजह डायमंड आर्मर की ड्यूरेबिलिटी क्यों कम करूँ मैं। एंड वैसे भी जियोड आर्मर उतना भी बेकार नहीं है। फिर अगले दिन मैंने अपना अंडरग्राउंड फार्म एक्सटेंड किया एंड एक एक्सपी फार्म पे काम स्टार्ट कर दिया, because उस ड्रैगन को मारने के लिए मुझे ढेर सारे एरो चाहिए थे and I thought XP farm is the best way to collect. But बंदों को एक्सपी फार्म के अंदर से ज़्यादा उसके नीचे स्पॉन होने में मजा आ रहा था। मेरे पास वैसे ही एरो की कमी थी, तो मैंने फट से थ्रोइंग एक्स बनाए एंड तब मैंने थ्रोइंग एक्स की असली पावर देखी। बट स्टिल I thought कि ठीक है भाई, एक्सपी फार्म बनाने में अपन ने इतनी मेहनत की है तो एक लास्ट चांस दे के देखते हैं। तो मैंने सारी की सारी केव्स को लाइट अप किया, सारी की सारी ज़मीन को लाइट अप किया, लेकिन फिर भी एक्सपी फार्म में कोई नहीं आया। सो मैंने अपना क्रॉस बो एंड थ्रोइंग एक्स उठाए एंड निकल गया ड्रैगन की तरफ।
ओ भाई साहब, बंदा बिल्कुल भी खुश नहीं है मेरे को देख के। <laughs> Okay let's go. She loves me, she loves me not, she loves me, she loves me not, she loves me.
ओ ये आइए, she loves me. अभी बस गर्लफ्रेंड ढूंढना है। <laughs>
फाइनली ड्रैगन को मारने के बाद मैंने उसकी नेस्ट लूटी एंड एक एक सिल्वर वहां से तोड़ के निकाला।
बड़ा ही गरीब बंदा था ये, बहुत गरीब बंदा था, सही बता रहा हूँ।
अभी ड्रैगन तो मर गया। नेक्स्ट प्लान अभी मेरा था ड्रैगन बोन वेपन बनाने का, लेकिन उसके लिए मुझे विदर बोन चाहिए थी। So I thought it's time to go to nether. But मुझे अंडरग्राउंड डिग करके लावा पूल नहीं ढूंढना था, मुझे एकदम ड्रीम स्टाइल में सरफेस पे लावा पूल ढूंढना था, जहाँ पर मैं स्पीड बिल्डिंग करके एक पोर्टल बनाऊँ और उसके अंदर घुसूँ। हाँ, बट मेरे सपनों में पानी फिर गया because मुझे ब्रोकन पोर्टल मिल गया। ठीक है, ये भी चलता है I guess. Portal के पास में एक विलेज था, तो वहाँ के विलेजर से मैं एम्प्लॉयमेंट की डील करके आया एंड उस विलेज के बाजू में वही काली बिल्डिंग थी जो मुझे बहुत बार दिख रही थी। सो I thought चलो देख के आ जाते हैं आज की एग्जैक्टली है क्या चीज़ वो।
ये कौन है? ओ भाई साहब, क्या लंबी रेंज है इसकी। अभी ओ क्या गंदा मार रहा है।
I have no idea वो कौन था, लेकिन जो भी था उसकी अटैक रेंज ज़्यादा थी, अटैक डैमेज ज़्यादा था एंड स्पीड ज़्यादा थी। मेरे करंट आर्मर में उससे 1v1 करना मतलब वर्ल्ड डिलीट करने वाला काम है। तो उससे बचने के लिए मैं नेदर पोर्टल से चला गया इन अ होप कि वो मेरे पीछे पीछे ना आ जाए। जगह तो बहुत ही प्यारी मिली थी मुझे, जहाँ पे ढेर सारे हॉगलिन्स को मार के मैं ढेर सारा खाना इकट्ठा कर सकता हूँ। बस प्रॉब्लम ये थी कि मैं फुल इन्वेंट्री के साथ आया था एंड मैं ये डिसीजन लेने में बहुत कच्चा हूँ कि मुझे कौन सा आइटम फेंकना चाहिए। सो यार let's see आगे क्या होता है।
भाई क्या है ये नाइटमेयर फ्यूल? भाई मच्छर कब से आने लगे नजर में?
I think Nana Patekar ने सही कहा है। एंड ये मच्छर इतने बड़े हेडेक बन चुके थे क्योंकि इतने बड़े बायो में मुझे हॉगलिन कहीं भी नहीं दिख रहे थे। ऊपर से ये लोग थोड़ी थोड़ी देर में आके चिपक जाते थे, जिसके कारण हेल्थ कम हो जाती थी एंड वैसे ही मेरे पास खाने की कमी थी। बट डे 31 को मुझे एक उम्मीद की किरण दिखी एंड ओ हो हो क्या ही पीट के खाया मैंने उस उम्मीद की किरण को। फिर मैंने पिगलिन से थोड़ा ट्रेड किया एंड मच्छरों के ड्रॉप्ड आइटम से एक गन बनाई। फाइनली मेरे पास एक लॉन्ग रेंज वेपन था। फिर थोड़ी दूर जाकर मुझे एक बैस्टियन मिला एंड टू बी ऑनेस्ट उतनी ज़्यादा अच्छी welcome नहीं हुई मेरी।
हाँ कसम क्या ही यूजलेस वेपन है ये।
फिर मैंने उन्हीं का गोल्ड चोर के उन्हीं से ट्रेड किया, #entrepreneur, and फिर मुझे चेस्ट में पिक स्टेप मिली। वाओ, minecraft का मेरा सबसे favourite track because it reminds me of Technoblade. फिर डे 33 को मेरे सामने बहुत बड़ा सवाल था, क्या रखूं एंड क्या पीछे छोड़ूं। एंड भाई साहब वो डिसाइड करते करते मेरे पसीने छूट गए। लेकिन जैसे जैसे मैंने डिसाइड कर ही लिया एंड फिर नेदर फोर्ट्रेस ढूंढने के लिए आगे बढ़ गया। लेकिन डे 34 को मुझे एक और बैस्टियन मिला। मैंने सेम स्ट्रेटेजी यूज़ करने की सोची बट इस बार गोल्ड ब्लॉक थोड़ी अलग जगह पे थे। बट I thought कोई बात नहीं, मेरे पास फायर रेज है, काम बन जाएगा। But bad idea.
अयो भाई साहब ये लावा पानी जैसा क्यों नहीं होता?
बट ठीक है, भले ही पैर टूटे लेकिन ढेर सारे गोल्ड ब्लॉक एंड 2 नेदराइट इंगेट मिले। सो जो भी टूटता है अच्छे के लिए टूटता है I guess. फिर डे 35 को फाइनली मुझे एक फोर्ट्रेस मिला। तो सबसे पहले तो मैंने एक नेदर पोर्टल बनाया ताकि मेरी इन्वेंट्री में थोड़ा स्पेस बन जाए एंड फिर वो स्पेस नेदर what से भर दिया।
मुझे सीरियसली ये प्रॉब्लम है मेरे।
एनीवेज, तो कुछ चेस्ट लूटने के बाद मैं यहाँ वहाँ घूमने लगा विदर स्केलेटन को ढूंढने के लिए and I got lucky. For some reason वहाँ पे विदर स्केलेटन्स का स्पॉन रेट बहुत ही ज़्यादा था, तो मैंने कुछ विदर स्केलेटन्स को मारा एंड अपने लिए एक ड्रैगन बोन पिकेक्स बनाई। वाह, क्या ही डिसीजन है। मतलब पहले मेरी इन्वेंट्री में जगह नहीं, ऊपर से मैं और नई चीज़ बना रहा हूँ। तो मैंने डिसाइड किया कि it's time to make a tool belt.
हे भगवान, <laughs> रस्सी नहीं है। <laughs> यहाँ पे रस्सी अभी कहाँ से लाऊं मैं? ओ हाँ, पिगलिन ट्रेड करते हैं ना।
तो पिगलिन से ट्रेड करके मैंने टूल बेल्ट बनाया एंड ढेर सारे पाउच बनाए ताकि मल्टीपल आइटम उसमें स्टोर कर सकूं। एंड फिर निकल गया विदर स्केलेटन हंटिंग पे।
विदर स्केलेटन I think बहुत ही लंबा नाम है, अपन शॉर्ट में उसको विस्की बुलाएंगे। या यो विस्की, आ जाओ, मर के अपनी बोन्सकी दो। <laughs>
अब स्पॉन रेट ज़्यादा होने के कारण विस्की तो ढेर सारे स्पॉन हुए, बट उसके साथ साथ बाकी मॉब भी बहुत स्पॉन हुए एंड वो विस्की हंटिंग में बिल्कुल भी हेल्प नहीं कर रहे थे।
अरे क्या ही बेशरम कास्ट है यार ये।
फिर डे 37 को फाइनली मैं ओवरवर्ल्ड में गया एंड वहाँ पे मेरा एक ब्लेज वेट कर रहा था।
व्हाट? <laughs> भाई आज क्या क्या देखने को मिल रहा है। ए दूर हट, हाँ नहीं तो चिपक गया आके, भाग यहाँ से। हाँ फाइनली ओवरवर्ल्ड की हवा, मच्छरों से फ्री हवा, आहा।
मैं ओवरवर्ल्ड आके इतना खुश था ना, because nether में मच्छर लिटरली लाइन में खड़े रहते थे मेरा खून चूसने के लिए। बट फिर ये सोच के मैं सैड हो गया कि विलेज फिर से ढूंढना पड़ेगा मुझे। बट ज़्यादा देर मुझे ढूंढना नहीं पड़ा, बहुत जल्दी विलेज मिल गया। अभी अच्छी बात यह थी कि वो विलेज था, बट बुरी बात यह थी कि उसके एक साइड में ड्रैगन लेयर एंड दूसरे साइड में मेड्यूसा लेयर थी।
Okay, I have an idea. एक आइडिया जो बदल देगी उस विलेज के सारे विलेजर की दुनिया। एक्चुअली ये वाला आइडिया मैं अपनी RLCraft series में पहले से कर चुका हूँ, तो जिसने वो सीरीज़ मेरी देखी है उसको पता होगा मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ। बट सबसे पहले मेरे को थोड़ी प्रिपेयर, कसम ये कौन है भाई, कौन कौन आ जाता है ये, क्या कौन है ये, चाकू लेकर क्यों घूम रहा है ये इधर उधर? एंड वहाँ पे सी सरपेंट है, बहुत ही सही। अपन यहाँ जाके प्रिपरेशन करेंगे अपनी। वो सी सरपेंट को ठीक है, उसको कूदने दो, मजे कर रहा है वो। अपन चुपचाप यहाँ पे प्रिपरेशन करेंगे बैठ के।
ओए गार्ड्स फाइट कर रहे हो उससे? ओके, मैं भी उनकी यहाँ से हेल्प कर सकता हूँ मैं। अभी पता नहीं मुझे इस टाइम पे मेरे एम की तारीफ करनी चाहिए या गाली देनी चाहिए।
ओके नोप, <laughs> चुपचाप जो मेरा प्लान है उस पर फोकस करना चाहिए मैंने।
तो प्लान तो मेरा था कि ब्लाइंड फोल्ड लगा के मैं मेड्यूसा से लड़ूँ, लेकिन फिर मुझे याद आया कि मेड्यूसा पॉइजन 3 देती है। सो मैंने प्लान 1.2.1 सोचा, जो कि था कि लावा बकेट उसके ऊपर छोड़ दो।
अरे राम, अरे तू अपना टकला फायर प्रूफ नहीं रख सकती करे?
छोटी बच्ची हो क्या?
सो प्लान ए तो फेल था, अभी प्लान बी बस रह गया था कि फायर रेस पोशन पियो एंड लड़ो। लेकिन नहीं, डे 38 को प्लान सी आया।
ओ भाई साहब, ये तो अलग ही कुछ तो चल रहा है।
अभी भले ही दुनिया के लिए वो खतरनाक आइस ड्रैगन था, लेकिन मेरे लिए तो वो मेरा दोस्त था जो मेरी मदद करने आया था। तो मैं उसकी मदद करने लगा एंड उसके साथ साथ फायर ड्रैगन को डैमेज देने लगा। अभी दोनों की फाइट भूल जाओ because ice dragon ही जीता, because मैं उसकी हेल्प कर रहा था। लेकिन यहाँ पे इस पे फोकस करो। मेरी यहाँ पे फटी पड़ी थी और बंदा लिटरली अपने घर से बाहर देखने आया कि बाहर क्या चल रहा है। मतलब क्यूरियोसिटी का लेवल देख रहे हो बंदे का। फिर फायर ड्रैगन को मारने के बाद वो बंदा मुझ पर अटैक करने लगा, मतलब भूल गया पूरी दोस्ती यारी। जैसे जैसे पर्ल यूज़ करके मैं उससे बच तो गया, लेकिन बंदा मुझे लिटरली सरफेस से ट्रैक कर रहा था। इस बार मैंने भी सोच लिया था कि देखे तो कितना ट्रैक करता है, लेकिन फिर थोड़ी देर बाद खुद ही बोर होकर उड़ गया वो।
अबे बंदा सोया पड़ा है, माँ कसम वहाँ ड्रैगन की फाइट देखने आया और फिर यहाँ आके सो गया।
मुझे उस नमूने के साथ उस विलेज में नहीं रहना था because well आखिरी सर्वाइवर के साथ रह के क्या ही कर लो। तो मैंने थोड़ा खाना कलेक्ट किया, dragon blood and scales collect की, अपने लिए एक fire dragon bone sword and chest plate बनाई, ड्रैगन की लेयर लूटी एंड फिर एक नया विलेज ढूंढने निकल गया जहां पर उस लेजेंड जैसे नमूने ना घूम रहे हो। एंड इस बार भी विलेज काफ़ी जल्दी मिल गया।
हट रे, सोने मेरे को।
अगले दिन मैंने पूरा विलेज छान डाला, लेकिन मुझे एक भी विलेजर नहीं मिला सिवाय इन 3 बच्चों के। तो मैंने उनको पलंग पे कूदने का लालच देके एक गड्ढे में ट्रैप कर दिया। फिर मैंने एक छोटा सा स्पेस खोदा, उसमें छोटा सा फार्म बनाया एंड इनके लिए वर्क स्टेशन बनाए, ज़्यादा कुछ फैंसी नहीं। एंड फिर मेरा प्लान तो था उसमें एक ज़ॉम्बी लाने का ताकि वो इनको काटे एंड ये ट्रेडिंग के रेट्स कम कर दे, बट वो प्लान मेरा बैकफायर हो गया।
भाई तू कहाँ से आया एंड क्यों आया इधर तू? अरे राम, अभी एक और ज़ॉम्बी कहाँ ढूंढूं मैं, किधर मिलेगा? भाई साहब क्या था ये? डूड भाई व्हाट? वो जो हवा में वो जो आंख लटकती वो थी क्या ये? भाई मैं तो नॉर्मल मॉब समझ रहा था उसको, क्या ये कौन सा गेम खेल रहा हूँ भाई मैं?
वो देखने के बाद मुझे ये रियलाइज़ हुआ कि शायद मैंने गेम रात के 3 बजे नहीं खेलना चाहिए, बट फिर आधी नींद में मैंने ये कर दिया।
हैं? <laughs> कहाँ गया? <laughs> जेब में आ गया ये तो।
I have no idea कौन सा मॉड था, लेकिन I love it. तो मैंने तीनों विलेजर को अपनी जेब में डाला एंड सुबह होते से ही एक्सप्लोर करने निकल गया, because well village में रह के क्या फ़ायदा जब विलेजर ही तुम्हारी जेब में हो। दिन भर ढूंढने के बाद भी मुझे एक भी विलेज नहीं मिला, लेकिन रात में मुझे ये मिला। एग्जैक्टली समझ में नहीं आ रहा था कि क्या था, कुछ तो सी सरपेंट एंड ड्रैगन का मिक्स था। तो मैं उसको हाथ लगाने के लिए उसके पास चला गया।
यो हेलो यो, और पास में जाते मिलता है क्या भाई? मारना मत प्लीज। ओ मारता है, माँ कसम मारता है। ओके नहीं, अपन पीछे ही रहेंगे।
मन तो कर रहा था कि उसको वहाँ मारूँ, लेकिन मेरे पास ज़्यादा एरो नहीं थी एंड दूर मुझे एक लाइट चमकती दिख रही थी, सो I thought वहाँ पे विलेज है, बट ना वहाँ तो ट्राइडेंट धारी ड्राउंड निकला। अभी लोग कहते हैं कि मरने के बाद तुम सब कुछ पीछे छोड़ के जाते हो, ना, बंदा ट्राइडेंट अपने साथ लेके गया। डे 41 को मुझे एक विलेज मिला, लेकिन उसमें एक उधम मचाता ड्रैगन भी मिला। सो मैंने प्लान बनाया कि ड्रैगन से जैसे जैसे बचते बचाते सारे विलेजर्स को अपनी जेब में भरूंगा एंड वहां से दूर भाग जाऊंगा। लेकिन उसकी जरूरत ही नहीं पड़ी, गार्ड्स ने वो ड्रैगन को संभाल लिया। अभी ड्रैगन से ज्यादा मेरे को गार्ड से डर लगने लगा था। <laughs> विलेजर के टकले से अपन हेबल तोड़ेंगे। <laughs> ये तो चाहिए था लाइफ में। <laughs> अगले 3 दिन मैंने उन विलेजर से बहुत सारी ट्रेडिंग की एंड कुछ विलेजर को ज़ॉम्बिफाई करके उनसे प्रॉट 3 एंड मेंडिंग बहुत ही सस्ते रेट में ट्रेड किए। फिर डे 45 को मैंने अपने सारी ट्रेड की हुई बुक्स एक चेस्ट में रखी, अपने सारे शुगर केन कलेक्ट किए, वे पॉइंट सेट किया एंड फिर आगे निकल गया, because उस टाइम पे मुझे एक्सप्लोर करने में ज़्यादा इंटरेस्ट था। अभी इच्छा तो मेरी बहुत हो रही थी पानी क्रॉस करने की, लेकिन एक सी सरपेंट वो होने नहीं दे रहा था। मैंने बहुत ट्राई किया उसको मारने का, बट खाने की कमी के कारण मुझे बैकआउट करना पड़ा। बट फिर मुझे पानी में एक हाइड्रा दिखा, सो मेरे दिमाग में एक प्लान आया एंड मैंने हाइड्रा का एरो मार मार के पानी में धक्का देना शुरू किया एंड मेरा प्लान काम कर गया। थोड़ी देर बाद सी सरपेंट एंड हाइड्रा की लड़ाई हुई, जिसमें सी सरपेंट मर गया। रिवेंज। बट अभी वो हाइड्रा बहुत बड़ी खतरनाक चीज़ बन गया था। I mean बाप रे, 9-9 सिर। एंड क्रेजी थिंग is कि मैं उसके ठीक मुंह के सामने गया सी सरपेंट स्केल उठाने के लिए। पता नहीं इतना लालच कहाँ से आता है मेरे में। फिर डे 46 को मैंने एक अजीब सी चीज़ देखी। दूर पत्थर पर एक स्वॉर्ड अटकी पड़ी थी। वेल, क्यूरियोसिटी तो है ही मेरे में भर भर के। सो मैं पास में गया, निकालने की कोशिश की, बट उसको निकालते से ही मुझे एक अचीवमेंट मिला।
एक्सकैलिबर 30। हाँ, ओए ये क्या है? Speed to strength to resistance. ओ भाई साहब, ड्रैगन ढूंढो। <laughs>
30 अटैक डैमेज की स्वॉर्ड जो कि इक्विप होते ही पोशन इफेक्ट देती है। वाओ। उसके मिलते ही मैंने एक ही चीज़ सोची, it's time to upgrade. Dragon ढूंढो, ड्रैगन आर्मर बनाओ। तो सबसे पहले तो सेफ्टी के लिए मैंने उस स्वॉर्ड में मेंडिंग लगाई एंड फिर ड्रैगन ढूंढने निकल गया। एंड वाओ, ड्रैगन्स को मारना इतना ईजी था ना, मैं ऐसा लग रहा था कि मैं किसी ज़ॉम्बी से लड़ रहा हूँ। बस उनकी आइस स्पाइक बहुत ही अनोइंग थी। फिर डे 46 को मैंने सोचा कि पैदल से बेटर उड़ के अगर ड्रैगन एंड विलेज ढूंढा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। इसलिए अगले 2 दिनों में मैंने ढेर सारे ब्लेज रॉड कलेक्ट किए पिगलिन से एंड पर्ल ट्रेड किए एंड फिर निकलने तो वाला था एंड पोर्टल ढूंढने, लेकिन मैंने एक कांड कर दिया।
What the भाई, ये गार्ड में कैसे कन्वर्ट हो गया?
गया तो था मैं उस विलेजर को उठा के एक घर में पैक करने, बट गलती से मैं अपनी एक्सकैलिबर उसको दे आया। मुझे ये पता ही नहीं था कि अगर विलेजर को स्वॉर्ड से राइट क्लिक करो तो वो गार्ड में कन्वर्ट हो जाते हैं। अभी I thought कि अगर इससे लड़ने जाऊंगा तो ये 30 डैमेज वाला एक्सकैलिबर का फटका दे देगा। तो मैं उसको विलेज से दूर लेकर गया एंड कोई बात नहीं करेगा इसके बारे में। मुझे स्वॉर्ड तो वापस मिल गई, बट मैंने सोचा कि यार मैं ना लॉर्ड ऑफ the rings का स्मीगल बनता जा रहा हूँ, जिसमें वो स्वॉर्ड मेरी प्रेशियस है। एंड I thought कि मे बी मुझे उसको यूज़ करना बंद करना पड़ेगा। लेकिन अगले दिन मैंने एक ड्रैगन को मारा एंड I thought इतनी प्यारी स्वॉर्ड कौन यूज़ करना बंद करेगा। फिर मैंने विलेजर की कम्युनिटी से हेबल तोड़ी, लाइब्रेरियन से शार्पनेस ट्रेड करके अपनी स्वॉर्ड में लगाई एंड फिर एंड पोर्टल ढूंढने निकल गया। डे 50 को मुझे पोर्टल मिल तो गया, लेकिन बड़ी ही और जगह पे मिला।
What the <laughs> क्या गंदा लगा <laughs> भाई, ऐसी जगह पे कौन स्ट्रॉन्ग स्पॉन करता है यार, <laughs> क्या ही है।
I have no idea वो फॉल से मैं कैसे बचा। I guess I am just lucky. So सबसे पहले मैंने लाइब्रेरी ढूंढ के एंशिएंट टोम लूटे, पोर्टल के पास एक वे पॉइंट सेट किया एंड फिर पोर्टल एक्टिवेट करके एंड में चला गया। फाइट के टाइम पे प्रॉब्लम तो बहुत है, जैसे कि एरो होने के बाद भी मेरा dragon strength and long bow काम करना बंद कर दिया एंड ड्रैगन तो मुझे वॉइड में धकेलने के ही पीछे पड़ा हुआ था। बट लकीली हर बार मेरा MLG काम किया एंड मैंने ड्रैगन को मार दिया।
हो XP, सारी XP, बढ़िया बारिश करो मेरे पे XP की। <laughs>
फिर डे 51 को ड्रैगन एग कलेक्ट करके मैं एंड सिटी ढूंढने निकल गया। अभी देखो मैं कुछ बोल नहीं रहा, लेकिन कम ऑन मैन, इतना बड़ा एंड है, सारी जगह को छोड़ के तुमने डिसाइड किया कि एक छोटे से पेड़ के तने पे बंदे को स्पॉन किया जाए। I mean ठीक, मैं कुछ नहीं बोल रहा हूँ।
ये कैसा अजीब से नहीं दिख रहा है, किसी वायरस जैसा। Ender distancing, what, capsid, okay capsid नाम था उसका। क्या बनता है, एंडीरियोफेज रॉकेट बनता है तुमसे। ओ
मुझे कुछ आइडिया नहीं था वो रॉकेट कैसे काम करता है, लेकिन मैंने कुछ और कमारा ये सोचकर कि 100 डेज कंप्लीट होने के बाद उनको दिवाली के रॉकेट जैसा यूज़ करूंगा। डे 52 को मुझे बहुत बड़ी एंड सिटी मिली एंड वहाँ पे 2 दिन में बहुत ही बोर हुआ क्योंकि मुझे नीचे जाना था, लेकिन सब लोग मुझे ऊपर भेजने में लगे हुए थे। लेकिन मैंने वहाँ पे ढेर सारी शलकर शेल कलेक्ट की and finally I got the elytra, जिसको मैंने पूरे 100 डेज में पहली एंड आखिरी बार ग्लाइड होके नीचे उतरने के लिए यूज़ किया। फिर डे 54 को मैं अपने स्पॉन पॉइंट पे टेलीपोर्ट हो गया। सो I thought day 1 को जिन जिन लोगों ने मुझे परेशान किया था, it's time for revenge. But बहुत ढूंढने के बाद भी वो एलिगेटर मुझे कहीं नहीं मिला। सो मैंने ड्रैगन से अपना बदला ले लिया <laughs> जो कि डे 1 को था भी नहीं। फिर मैंने थोड़ा खाना कलेक्ट किया एंड हाइड्रा के फाइट के लिए तैयारी करने लगा, लेकिन मुझ पर सिम्फेलियन बर्ड्स ने अटैक कर दिया। उनसे निपट कर मैं हाइड्रा के डेन के सामने पहुंच तो गया, लेकिन मेरी फटी पड़ी थी because hydra के खतरनाक होने के 2 रीजन है। पहला, उसके अटैक पॉइजन 3 इफेक्ट देते हैं। दूसरा, अगर तुम उसकी एक मुंडी काटोगे तो बदले में 2 नई मुंडी उग जाएगी एंड उसकी नई मुंडी को रोकने का एक ही तरीका है फायर। बट मेरी फायर स्वॉर्ड का ज़्यादा डैमेज नहीं था, सो मैंने एक प्लान बनाया and Excalibur and fire sword को अल्टरनेटिवली यूज करने लगा सो that hydra जले भी एंड उसका अच्छा खासा डैमेज भी लगे। फायर से एटलीस्ट मैंने उसकी मुंडी की ग्रोथ तो रोक दी थी, लेकिन फिर भी वो बहुत टफ अपोनेंट था। जैसे तैसे सर्वाइव करके मैंने उसको मारा एंड उससे मुझे बहुत ही प्यारी चीज़ मिली। उस हाइड्रा हार्ट को जस्ट अपने हॉट बार में रख के मुझे नेचुरल रीजनरेशन मिल जाएगा एंड जितना मेरा हेल्थ डाउन रहेगा उतना रीजनरेशन स्ट्रांग होता जाएगा। फिर डे 55 को मैं ट्राई तो कर रहा था उस बायोम से बाहर निकलने का, लेकिन मैंने एक स्ट्रेंज चीज़ नोटिस की। फॉर सम रीज़न वहाँ पर ढेर सारे बर्सर्कर एंड वॉरियर्स घूम रहे थे। मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि एक जगह पर इतने सारे फॉरबिडन क्या कर रहे हैं। बट फिर डे 56 को मामला एकदम क्लियर हो गया। अभी उस फॉरबिडन किंग की क्या पावर थी वो मुझे कुछ पता नहीं था। सो मैंने सोचा कि उसको दूर से मार के देखते हैं, लेकिन उसको उतना ज़्यादा डैमेज लग नहीं रहा था। सो मैंने अपनी स्वॉर्ड उठाई और उस पर अटैक किया, लेकिन वो इतना गंदा नॉकबैक दे रहा था। मैं अपनी शील्ड से जैसे जैसे करके उसके पास तक पहुंचता, लेकिन उसके एक ही अटैक में दूर जाके गिरता था।
मुझे समझ ही नहीं आ रहा था उससे मैं कैसे लड़ूं, लेकिन फिर वो मुझे मारने के लिए पानी में उतरा एंड मुझे एक आइडिया आया। अभी I know कि ऐसे गोल गोल रानी खेल के एनिमीज से लड़ना मेरा स्टाइल नहीं है, लेकिन तरीका काम कर रहा था। एंड थोड़ी देर में मैंने उस फॉरबिडन किंग को मार दिया एंड उसने कुछ ड्रॉप नहीं किया, पूरा टाइम वेस्ट हो गया मेरा। फिर रात को मुझे वही पुराना विलेज मिला जहाँ पर गार्ड से बचने के लिए मैंने एक सीक्रेट बेस बनाया था।
ओहो हो, क्या बात है, सब कुछ वैसा का वैसा रखा है, नाइस। <laughs> अब इसका मतलब कि नीचे ड्रैगन भी वैसा का वैसा ही सोया होगा।
तो सबसे पहले मैंने सारे विलेजर्स को चेस्ट में डाला सो that dragon उनको गलती से मार ना दे, एंड फिर ड्रैगन से लड़ने चला गया। ड्रैगन से लड़ने से पहले मैंने उस कैटरपिलर को संभाला because वो पॉइजन देता है एंड स्टेज 5 ड्रैगन से लड़ते टाइम पॉइजन लेना मतलब मौत को बुलाना है। अब इस स्टेज 5 से निपटने के लिए मेरे पास एक प्लान था। जैसे मैंने उस आइस ड्रैगन को चेन एंड वॉल से बांधा था, उसी तरीके से मैं इसको बांधने वाला था एंड फिर दूर से इसको डैमेज देने वाला था। लेकिन वॉल मैंने गलती से गोल्ड पे लगा दी, जो कि सबसे पहला ब्लॉक था जो ड्रैगन ने फोड़ा। एंड उस ब्लॉक को तोड़ने के बाद वो मेरे पीछे पीछे उस जगह पे आ गया जहाँ से मैं छुप छुप के उसको डैमेज देने वाला था। अब इस पॉइंट पर मुझे लगने लगा था कि ये दी एंड है, लेकिन फिर मैंने सोचा कि वर्ल्ड डिलीट होने ही वाला है तो थोड़ा स्ट्रगल कर लेते हैं। तो मैंने अपना लास्ट बचा हुआ गोल्डन एप्पल खाया एंड दूर एंडर पर्ल फेंका इन अ होप कि उसके जबड़ों से बच जाऊं। एंड एक हार्ट जब था तब मैं उससे बचा। By the way, hydra heart, wow, just look at it, कितनी जल्दी मेरे हार्ट रिकवर हुए। जब तक मैं हेल्थ रिकवर कर रहा था तब तक वो सरफेस तक पहुंच चुका था, तो मैं उसके पीछे भागा because एक बार वो उड़ गया तो मेरे हाथ नहीं लगता। सरफेस तक पहुंच के मैंने उससे लड़ाई की एंड लकीली मेरे मरने से पहले वो मर गया।
अरे यार मेल था ये, हट यार।
ड्रैगन एग तो नहीं मिल पाया लेकिन ढेर सारा गोल्ड मिला। तो रात भर मैंने सारा का सारा गोल्ड कलेक्ट किया एंड सुबह होते से ही मैं उसी रास्ते से निकल गया जहां से मैं पहले ही गया था। फिर रात में मैं उसी पहाड़ पे पहुंचा जहां पर मैं सी सरपेंट से बचने के लिए चढ़ा था एंड वहां पर उसी बेबी सील को देखा जिसके दोस्त को मैंने पानी में फेंका था। बट इस बार मैंने सोचा कि उस ब्लैक बिल्डिंग को इग्नोर ना करूं एंड उसके अंदर जाके देखूं कि एग्जैक्टली क्या राज छुपे उसके अंदर। तो मैंने नाइट विजन पोशन बनाए एंड ट्राई तो किया अंदर जाने का, लेकिन वो ब्लॉक टूट ही नहीं रहे थे। थोड़ी रिसर्च करके पता चला कि बिना ग्रेव मास्टर की केव उस बिल्डिंग के अंदर जाना इम्पॉसिबल है। अभी अगर मैं अंदर घुस ही नहीं सकता तो एक्सप्लोर क्या करूँ, इसलिए मैं चुपचाप आगे निकल गया। अभी रात में जंगलों के बीच एक ड्रैगन मुझे सोता हुआ दिखाई दिया, तो <laughs> मैंने उसको नींद से उठा के पीटा। कुछ दूर जाने के बाद मुझे एक और सोता हुआ ड्रैगन मिला, तो प्लान तो उठा के पीटने का था, लेकिन
अरे यार ये फिर से कहाँ से आ गया ये, माँ कसम ये मारने दे। ओ shit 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 shit, माँ कसम। अरे यार ये स्पाइक्स इसके बड़े परेशान करते हैं यार, क्या है ये। Come on man.
मैंने उस ड्रैगन को मार तो दिया, लेकिन वो मॉब, बाप रे, दिखने में तो हवा में लटकती दो आंख है, उसकी तरफ देखो तो भाग जाएंगे, <laughs> लेकिन ऐसे टाइम पे जो साइकोलॉजिकल डैमेज देते हैं, अरे बाप रे। फिर डे 59 को मुझे एक इग्लू मिला, सो I thought चलो एक सस्ते में ट्रेड हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर भी मैंने वही गलती की जो लास्ट टाइम की थी।
अरे यार फिर से नहीं यार, अरे यार पानी भी नहीं है मेरे पास, ये निकालते बनते हैं कि। अरे भाई लग गई, शिट, क्या करूँ मैं।
अभी उस विलेजर को स्वॉर्ड थमाने के बाद कैसे बोले अभी मैं, हाँ, उसको स्विमिंग लेसन देने के लिए मेरे पास पानी नहीं था। सो पानी कलेक्ट करने में सरफेस पे गया, लेकिन मुझे उस ब्लैक वाली बिल्डिंग में एक गैप दिखा।
ओए, ये तो चांस है इसको एक्सप्लोर करने का। वैसे भी विलेजर कहाँ भागे जा रहा है, उसको बाद में भी जाके स्विमिंग लेसन दे सकते हैं अपन। <laughs>
तो मैंने नाइट विजन पोशन पिया एंड टावर अप करके धीरे धीरे हर एक कॉर्नर एक्सप्लोर करने लगा। उस बिल्डिंग के अंदर का स्ट्रक्चर बहुत ही अजीब था। रूम ना रह के ऐसे भूल भुलैया टाइप के कॉरिडोर्स बने हुए थे। स्ट्रक्चर तो ठीक है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी वहाँ के गूल, स्कटलर एंड बीस्ट्स। उनका इतना बड़ा अटैक रेंज था ना, I think 4 block का था शायद, क्योंकि मेरी स्वॉर्ड पहुंचने से पहले ही उनका अटैक मेरे पे आ जाता था। इतना मुश्किल था ना उनको डिफेंड करना। बट जैसे जैसे बैरिकेड लगाकर मैंने सारे कॉरिडोर क्लियर कर लिए, लेकिन प्रॉब्लम तब शुरू हुई जब मैं मेन रूम पे जाने वाले स्टेयरकेस पे पहुंचा। अरे बाप रे, इतने सारे मॉब्स थे वहां पर कि मुझे लिटरली स्टेयरकेस और उसके नीचे वाले रूम को क्लियर करने में 2 दिन लग गए। बाकी मॉब्स तो खुशी खुशी पानी से पीछे हो गए, लेकिन बीस्ट्स, अरे बाप रे, पानी के ऊपर कूद कूद के कूद कूद के अटैक करने आ रहे थे। उनके कारण इतना ज़्यादा टाइम लगाना और रूम क्लियर करने में। एंड इतना सब करने के बाद भी एक रूम तो बचा ही हुआ था जहाँ पे सारे के सारे मॉब स्पॉन हुए पड़े थे। तो जैसे जैसे उनको पानी से पीछे ढकेल के मैं टावर अप करके ऊपर गया तो मैंने देखा कि सारे स्कटलर दीवार पे चिपके पड़े हैं। मैंने सबको मार के ट्राई किया स्पॉनर्स तोड़ने का, लेकिन बीस्ट के रेंज के कारण हो नहीं पा रहा था एंड मुझे नीचे बिल्कुल भी गिरने की इच्छा नहीं थी। सो मैंने वहाँ पे अपना वे पॉइंट सेट किया एंड टेलीपोर्ट होके बाहर चला गया because मेरे पास ब्लॉक खत्म हो गए थे। सो अगले दिन ब्लॉक कलेक्ट करके मैं वापस आया, लेकिन लकीली अभी तक सारे के सारे मॉब्स रिस्पॉन हो चुके थे, तो इनके स्पॉनर तोड़ना बहुत ईजी हो गया था। उस रूम में मुझे टूटी हुई ड्रैगन फोर्ज मिली, सो मैंने उसके सारे ब्लॉक्स कलेक्ट कर लिए because अगर मुझे ड्रैगन स्टील आर्मर बनाना है तो वो फोर्ज की मुझे ज़रूरत पड़ेगी एंड स्क्रैच से तो मैं बिल्कुल नहीं बनाने वाला, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है। फिर डे 65 को मैंने उस विलेजर को स्विमिंग लेसन दिए एंड फिर विलेज में एक ड्रैगन से लड़ा। ये जो ड्रैगन रहते हैं ना, जो यहाँ वहाँ उड़ते रहते, उनसे बड़ा दिमाग ख़राब होता है। मतलब तुम्हारा भाई एक ही काम है, दूसरों के हाथों मरना, उसमें भी तुम क्यों दूसरों से मेहनत करवा रहे हो। उस ड्रैगन को नीचे ज़मीन पर उतरना नहीं था एंड वो इतनी आइस स्पाइक बनाया जा रहा था ना कि दिमाग खराब हो रहा था उसको तोड़ तोड़ के। लेकिन वो एक बार ज़मीन पर उतरा एंड भाई साहब क्या ही फटके दिए मैंने उसको। <laughs> उस ड्रैगन को मार के मैं आगे निकल गया because dragon forge बनाने के लिए मुझे ढेर सारे ड्रैगन स्केल्स चाहिए थे। बट थोड़ी देर में मैं अपने पुराने वाले घर पे पहुंच गया। ओके, अभी let's see video के इस वाले पार्ट तक कौन सबसे पहले पहुंचता है। सो जो भी मुझे कमेंट में सबसे पहले बताएगा कि महाराष्ट्र का कैपिटल क्या है, उसको 1000 का अमेजॉन गिफ्ट कार्ड मिलेगा। अभी इस वाले घर के नीचे भी एक स्टेज 5 की डेन थी। सो डे 66 को मैंने नाइट विजन पोशन बनाए एंड निकल गया स्टेज 5 हंट करने। बट इस बार के स्टेज 5 से लड़के उतना मज़ा नहीं आया। मे बी उसके मैं पेट के नीचे चले गया था जिसके कारण वो मुझे पकड़ नहीं पा रहा था। बट ये वाला स्टेज 5 बहुत ही जल्दी मर गया।
प्लीज़ मिल जा, प्लीज़ मिल जा, प्लीज़। ओ फाइनली ड्रैगन मिल गया। ए तू हट रे।
मदर टेक्निकली फादर होना चाहिए, बट ओ दो है, ओके ठीक है चलता है। <laughs> मदर बुलाओ चाहे कुछ भी बुलाओ, दो ड्रैगन एग मिल गई वही बहुत है।
फिर वापस आते टाइम पे मैं थोड़ा सा रास्ता भूल गया एंड मुझे एक और ड्रैगन डेन मिल गई। सो मैं डे 67 को एक और ड्रैगन से लड़ा एंड इस वाले ड्रैगन ने अच्छी फाइट दी। इवन मुझे अपने दो एंडरपर्ल यूज़ करने पड़े, जिसमें से एक ने मुझे दीवार के अंदर घुसा दिया, लेकिन अल्टीमेटली तो वेल इसको मरना ही था। एंड उसने मर के एक ड्रैगन एग दिया, which is silver, but ठीक है एटलीस्ट एक ड्रैगन एग तो दिया। उस फायर ड्रैगन जैसा कंजूस तो नहीं था। फिर वापस आकर मैंने सफायर एग हैच करने के लिए रखा एंड एक जूल्ड एप्पल खा के देखा एंड वाओ, इतने सारे इफेक्ट्स के साथ 6 ओवरशील्ड हार्ट, वाओ, ये तो सेमी गॉड एप्पल निकला। सो मैंने कुछ और जूल्ड एप्पल बनाए एंड ड्रैगन हंट करने निकल गया।
अभी तैर के आ गए तो भाई साहब अलग ही नमूना है ये तो।
दिन भर मैंने ढेर सारे ड्रैगन हंट किए, जिसमें कुछ अच्छे थे जो जल्दी मर गए एंड कुछ इस जैसे नमूने थे जो नीचे उतरने का नाम ही नहीं ले रहे थे। बट इवेंचुअली सारे नीचे उतरते थे एंड भाई साहब जो जोर का फटका खाते थे मेरी स्वॉर्ड का। रात तक मैंने ढेर सारी ड्रैगन स्केल्स कलेक्ट कर ली थी एंड एक नया विलेज भी ढूंढ लिया। एंड अगला दिन डे 69 आया, पूरे 100 डे सीरीज का सबसे फेवरेट दिन। तो इस दिन मैंने दो बुचर्स बनाए एंड उनसे खाना ट्रेड किया एंड उनसे बहुत सारा रैबिट स्ट्यू ट्रेड किया, मतलब बहुत सारा। पता नहीं अभी इतने सारे रैबिट स्ट्यू का क्या करूंगा मैं, पर एटलीस्ट मेरे पास इतना खाना था जिससे मेरा ड्रैगन स्टेज 3 हो जाए।
49 हद हो गई। अरे राम, एक मील के लिए हड्डी कम पड़ गई मेरे पास।
वाह, ड्रैगन को स्टेज 3 होने से एक मील बचा रही है। बट कोई ना, थॉट कि कहीं ना कहीं से बोन ढूंढ के बना लेंगे। तो मैं फिलहाल के लिए इस फोर्ज के बाकी मटेरियल पे फोकस करने लगा। मैक्सिमम चीज़ें मुझे मोजिलियम से मिल गई थी। जो एक चीज़ मुझे बनानी थी वो थी ड्रैगन फोर्ज कोर, जिसको बनाने के लिए 8 block of dragon forge brick लगनी थी, जिसको बनाने के लिए 5 ब्लॉक ऑफ ड्रैगन स्केल्स लगनी थी, जिसको बनाने के लिए 9 ड्रैगन स्केल्स लगनी थी। अभी तुम सोच सकते हो कि एक ब्लॉक बनाने के लिए कितनी मेहनत है। फिर डे 70 को मैंने डेकोरेशन के लिए कॉइन ड्रैगन्स को बाहर निकाला एंड ड्रैगन फोर्ज की डिटेल लेने के लिए बीस्टियरी को अपडेट करने लगा, लेकिन मेरे पास मैन्युस्क्रिप्ट कम पड़ गई, तो मैं उनको ढूंढने के लिए पास के ड्रैगन नेस्ट में गया। मैन्युस्क्रिप्ट तो नहीं मिली, लेकिन मुझे ये लोग घूमते मिल गए। सो I thought चलो एक रेड ही करवा लेते अपने विलेज में। रेड तो स्टार्ट हो गई, लेकिन <laughs> आधे लोग तो ड्रैगन की आइस स्पाइक से ही मर रहे थे। मैं लिटरली घर के अंदर बैठा हुआ था एंड रेड एक के बाद एक खत्म होती जा रही थी। उस रात मेरा ड्रैगन भी हैच हुआ, तो उसको पोंगे में भर के मैंने सोचा कि ठीक है थोड़ा सा रेड में पार्टिसिपेट कर ही लेते हैं।
रेवेजर भी है इस बार ना के। <laughs> आधे वहां पे स्पाइक पे अटके पड़े। अरे रे, let's see कितने उसमें बच के निकलते इधर। ओ ये नीला वाला निकल गया, ओके नाइस। अब यहाँ फंस गया। हे भगवान, क्या होगा इनका। अच्छा एक आ गया बच के, अच्छा बेटा।
टोटेम ऑफ अनडाइंग मिल गया, कहाँ गया? फिर उस रात मैंने बहुत पेड़ काटे एंड अगले 2 दिन तक भर भर के सारे विलेजर को फ्लेचर में कन्वर्ट करके ढेर सारे एमरल्ड ट्रेड किए। Because मैंने सोचा कि अगर लाइब्रेरियंस के अच्छे ट्रेड का वेट करूंगा तो पूरा का पूरा इफेक्ट खत्म हो जाएगा, उससे बेटर बेचने तो कितने महंगे में बेचता है, अपन एमरल्ड लेके रेडी रहेंगे। बट यहाँ पे तो कुछ और ही हो गया। लोग प्रॉट 2 एंड फॉर्चून 3 जैसे पंचायत एक एक रुपए में बेच रहे थे, तो मैंने ढेर सारे ले लिए एंड उनको कंबाइन करके प्रॉट 4 बना लिया। फिर डे 71 को मैंने बीशियरी अपग्रेड की, जिससे मुझे ड्रैगन फोर्ज बनाने की इंस्ट्रक्शंस मिले एंड उनको फॉलो करके एक आइस ड्रैगन फोर्ज बनाई। फिर मैंने अपने फार्म की छत एक्सपेंड की because मुझे एक आइडिया आया कि क्यों ना उसकी दीवार पर अलग अलग पैटर्न के बैनर लटकाए जाए, लेकिन मेरे पास ना डाई था ना वूल था, इसलिए वो फिर आइडिया मैंने कैंसिल कर दिया एंड अपने ड्रैगन को लेकर एक टेस्ट ड्राइव के लिए निकल गया। ड्रैगन उड़ाते उड़ाते मुझे टाइम का पता ही नहीं चला, मैं बस लॉन्ग ड्राइव एंजॉय कर रहा था। फिर रात में मैंने सैंड कलेक्ट की एंड घर पर आकर उसको ग्लास में कन्वर्ट करने के लिए रख दिया। फिर ग्लास बनने का वेट करते करते मैंने बुक्स के एन्चेंट कंबाइन किए, पता नहीं मैंने ऐसा क्यों किया। फिर ग्लास बॉटल लेके मैं ड्रैगन हंट करने चला गया। अभी इस बंदे को देखो, भाई को फर्क ही नहीं पड़ रहा है कि कोई उसको अटैक कर रहा है, बंदे को सोने से मतलब है। फिर अगले 2 दिन मैंने ड्रैगन्स के नेस्ट ढूंढे एंड उनसे ड्रैगन ब्लड कलेक्ट किया एंड साथ में एक एक्सपेरिमेंट भी किया। मुझे देखना था कि सरफेस पर जो ड्रैगन के नेस्ट स्पॉन होते हैं उनके नीचे कितनी बार स्टेज 5 के भी नेस्ट स्पॉन होते हैं, बट वो 50-50 निकला, कभी नेस्ट थे कभी नहीं थे। फिर डे 74 को फाइनली मेरे फोर्ज में ड्रैगन स्टील इंगेट बनने शुरू हो गए।
Forged in flame, forged in ice होना चाहिए, बट ठीक कोई ना, अचीवमेंट के लिए अपन मान लेंगे कि फ्लेम में फोर्ज हुआ है।
फिर जब तक ड्रैगन स्टील इंगेट बन रहे थे तब तक मैंने एक एन्चेंटमेंट रूम बना लिया एंड बीस्टरी ऑलमोस्ट कंप्लीट कर ली। फिर डे 75 का वीडियो फाइल तो करप्ट हो गया, लेकिन उस दिन मैंने full dragon steel armour set बनाया एंड पुराने वाले विलेज से इस बेस तक सारी एन्चेंटेड बुक ट्रांसपोर्ट की। फिर डे 76 को मैंने अपने chest plate and helmet enchant किए एंड फिर विलेजर से ट्रेड करके उनके लेवल्स बढ़ाए। फिर रात में मैं अपना नया आर्मर टेस्ट करने के लिए ड्रैगन से लड़ा एंड वाओ, I think अभी मुझे एक्सकैलिबर की कोई ज़रूरत नहीं है, बिना उसके भी आराम से लड़ पा रहा था मैं। डे 77 को वही अपना ड्रैगन को मारकर उनका ब्लड कलेक्ट करने का रूटीन कंप्लीट करके मैं घर जा रहा था, बट उतने में मैंने एक कांड कर दिया। <laughs> अभी I hope कि इससे बाकी विलेजर्स चिढ़ ना जाए एंड अपना ट्रेडिंग रेट बढ़ा ना दे। फिर वापस आकर मैंने dragon steel sword, pickaxe and axe बनाई। शवल भी बनाने वाला था बट फिर सोचा कि नहीं, अपन इतने अमीर नहीं है। फिर विलेजर से 1 रुपये में शार्पनेस 5 ट्रेड करके मैंने अपनी स्वॉर्ड एन्चेंट की। डे 78 को मेरा ड्रैगन लिटरली काम चोरी कर रहा था।
क्या कर रहा है ये बंदा, मतलब फ्लेम छोड़ रहा है लेकिन ये एक्टिवेट क्यों नहीं हो रहा है?
भाई क्या है ये दिखावा।
मैंने उसको उसी के हवाले छोड़ दिया एंड फिर दिन भर चिल मारा पिक स्टेप सुनते सुनते। फिर रात में मैं बाबा गनोज को मुस्लिम लेके गया because I thought कि अगर वो वॉल्स पिकैक्स से नहीं टूट रही है सो what if मैंने ड्रैगन फायर से उसको कन्वर्ट किया आइस में एंड फिर उसको तोड़ा। बट वो ट्रिक काम नहीं की। जो ब्लॉक्स आइस में कन्वर्ट हो रहे थे उनके पीछे एक और वॉल की लेयर थी जो कि कन्वर्ट नहीं हो रही थी। सो या पूरी रात वेस्ट हो गई मेरी।
भाई ये कैसा कलयुग है। हाँ मतलब लोग अंदर से बाहर आ रहे हैं मुझे चिढ़ाने के लिए एंड मैं अंदर नहीं जा पा रहा हूँ। What is this man.
But फिर विलेज के पास में मुझे एक लिच दिखा तो मेरी उम्मीद जागी, बट लूटिंग 3 होने के बाद भी बंदे ने की ही नहीं ड्रॉप की। फिर एलाइट्रा होने के बाद भी फॉर सम रीज़न मैं पैदल ही दौड़ रहा था एंड थोड़ी देर बाद मुझे एक मुस्लिम मिला जिसमें एक क्रैक था। एंड सबसे बड़ी बात यह थी कि वो जो क्रैक था वो मेन रूम में था जहां पर सारी अच्छी अच्छी लूट रहती है। इस बार मेरे पास dragon steel armour and sword थी तो मैं एकदम फुल टेंशन में अंदर घुसा। <laughs> Bad idea. मैंने एक चीज़ नोटिस की कि अगर एक से ज़्यादा गूल है ना तो तुम कोई भी आर्मर पहन के आ जाओ, तुम्हारा कचूमर बनना ही है। फिर डे 79 को मैंने धीरे धीरे बैरिकेड्स लगाकर मोज़ोलियम क्लियर किया। वैसे आधे दिन में हो जाता था क्लियर, लेकिन ये गूल थे ना, ये होने नहीं दे रहे थे। फिर डे 80 को मैंने एन्चेंटिंग टेबल यूज़ किया एंड कुछ तो मॉड था जिसके कारण एन्चेंटमेंट ना बहुत ही अजीब हो गई थी। मतलब कुछ तो टेट्रिस का गेम खेलना पड़ता था बुक्स को एन्चेंट करने, बहुत ही कंफ्यूजिंग था। तो वो पहला एंड आखिरी दिन था मेरा एन्चेंटिंग टेबल यूज़ करने का। फिर मैंने अपने ड्रैगन को आयरन आर्मर पहनाया, लेकिन वो उस पर अच्छा नहीं दिख रहा था। तो मैंने एक डिसीजन लिया जिसके लिए मुझे बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ी। I thought कि what if मैंने अपने ड्रैगन को ड्रैगन स्टील आर्मर पहनाया। Crazy idea right. मैंने कैलकुलेशंस किया तो फुल आर्मर सेट बनाने के लिए मुझे 21 ब्लॉक ऑफ ड्रैगन स्टील लगने वाला था, जिसके लिए मुझे ओवरऑल 190 के करीब ड्रैगन स्टील इंगेट लगने वाले थे, जिसके लिए मुझे 190 ड्रैगन ब्लड चाहिए था। <laughs> अभी तो तुम बस इमेजिन ही कर लो कि मुझे कितने सारे ड्रैगन से लड़ना पड़ा। सारी फाइट्स तो डेफिनेटली नहीं दिखा पाऊंगा, बट कुछ ऐसे यूनिक वाले मोमेंट तुमको दिखाता हूँ। तो पहला मोमेंट है ये sea serpent versus whale. I thought कि मे बी वेल मर रही होगी तो मैं उसकी हेल्प कर देता हूँ, लेकिन मैं वेल को ही डैमेज दे रहा था, बट उसके बावजूद भी वेल ने सी सरपेंट को मार दिया। वाओ, गलती से कभी पंगा नहीं लेना वेल से। फिर एक स्टेज 5 था जिससे मुझे लड़ना ही नहीं पड़ा। बंदे ने लावा से इतनी HP कम कर ली अपनी कि मुझे एक या दो शॉट मारने पड़े। एक स्टेज 5 की केव तो इतनी प्यारी जगह पे थी ना, मैं लाइटर से होशियारी मारने गया और उस चक्कर में उसको उठा दिया। <laughs> एंड उसके बाद जो हेडेक हुआ है मुझे, बंदा डायरेक्ट केव से बाहर निकल के उड़ने लगा। सो I thought ठीक है उड़ लो, मैं अपने ड्रैगन से तुम्हारा पीछा करूंगा। तो मैंने अपने ड्रैगन को पोंगे से बाहर निकाला एंड रॉकेट बनाने के लिए 2 सेकंड के लिए डिस्ट्रैक्ट किया हुआ, बंदा पानी में तैर के दूर भागने लगा। पहले तो मुझे डर लग रहा था कि भाई कहीं डूब वूब ना जाए, लेकिन बंदा तो मस्त स्विमिंग कर रहा था। मैं ट्राई कर रहा था तैर के उसके पास पहुंचने के लिए, लेकिन वो बहुत तेज था। ऊपर से स्टेज 5 ने मुझे एक ही जगह पे फ्रीज कर दिया था। I thought कि स्टेज 5 ने मुझे अटैक किया इसलिए वो रिवेंज लेगा, लेकिन बंदा तो मौके का फ़ायदा उठा के और दूर भाग गया। <laughs> मुझे लिटरली जोल्ड एप्पल खाना पड़ा नाइट विजन एक्टिवेट करने के लिए एंड उसको ढूंढने के लिए।
उसको फट से पोंगे में डालने के बाद मैं स्टेज 5 से लड़ने गया, लेकिन बाप रे वो बंदे ने मेरे पसीने छोड़ दिए। अभी देखो प्रॉब्लम ऐसा है ना कि आइस ड्रैगन जब ज़मीन में है ना तब उससे फाइट करने में मज़ा आता है, जब वो हवा में है तब बस तुमको उसके आइस स्पाइक से डिफेंड करना है और कुछ ऑप्शन ही नहीं तुम्हारे पास। वो तुमको फ्रीज करेगा, आइस स्पाइक छोड़ेगा, उससे बचना है, हो गया, और कुछ नहीं है तुम्हारे पास करने के लिए। बट ये सब के बाद भी वेल मरना तो था ही उसको। एंड बंदे ने बहुत सारा ड्रैगन ब्लड दिया। अभी 10 दिन लगातार ड्रैगन से लड़के ना मेरा लड़ाई झगड़े से मन उड़ गया था। सो I thought कि 100 डेज सीरीज की थोड़ी पीसफुल एंडिंग करते हैं एंड इन 10 दिनों में अपने लिए बढ़िया सा घर बनाते हैं। मेरे दिमाग में एक डिज़ाइन तो था। सो सबसे पहले मैंने dragon blood and iron forge में डाला ताकि ड्रैगन स्टील इंगेट बन पाए एंड फिर नेदर चला गया ढेर सारे ग्लोस्टोन कलेक्ट करने के लिए। फिर डे 91 को मैं किसी अलग ही पोर्टल से बाहर निकला। सो मुझे थोड़ा ट्रैवल करना पड़ा घर पहुंचने के लिए। घर पहुंच के देखा तो पता चला कि बहुत ही कम इंगेट बने। I thought maybe chunk load होने बंद हो गए होंगे इसलिए इतने कम इंगेट बने। सो अगले दिन मैंने चंक लोडर बनाया इन अ होप कि उससे थोड़ी स्पीड बढ़ जाए। फिर मैं उस स्टेज 5 की डेन में गया जिससे मैं सबसे पहले बार लड़ा था, because मेरा प्लान था उस पूरी ड्रैगन केव को अपना घर बनाने का, इसलिए मैं सारे के सारे फ्लोर पे ग्लोस्टोन लगा रहा था सो that कोई वहाँ पे मॉब स्पॉन ना हो। पूरी छत एंड फ्लोर पे ग्लोस्टोन लगाने के बाद मेरे पास जितना भी गोल्ड था वो सब मैंने लाया एंड पूरे फ्लोर पे बिखेरने लगा। मुझे ऐसा दिखाना था कि मेरा जो फ्लोर है वो सारा गोल्ड का बना हुआ है। आज तक मैंने जितने भी ड्रैगन स्कल्स कलेक्ट किए थे वो डे 95 को सारे उस केव में मैंने लगा दिए। वो डेकोरेशन भी थे एंड मेरी ट्रॉफी भी। फिर डे 96 से डे 98 तक मैं लिटरली अपने ड्रैगन के ऊपर बैठा हुआ था, because बंदा रात में सो जाता था, दोपहर में थक जाता था, जिसके कारण इतने कम ड्रैगन स्टील इंगेट बन रहे थे ना। सो I thought अगर मैं उसके ऊपर बैठूंगा तो वो दिन रात आइस ब्रीथ करता रहेगा एंड बंदे ने वही किया। फिर डे 99 को मैंने एक विलेजर को एक्सकैलिबर थमाई एंड उसको मौका दिया उन विलेजर्स का बदला लेने का जिनको मैंने स्विमिंग सिखाई थी। एंड बंदे ने बहुत ही गंदे फटके मारे। Thank God मैंने ड्रैगन स्टील आर्मर पहना था, वरना भाई साहब एक दो फटके में मैं तो मर जाता था। अभी मैंने सोचा कि यही बॉस बैटल अच्छा रहेगा, प्रोवाइडेड कि उनके दोस्तों के साथ मैंने क्या किया था। <laughs> सो I thought कि ठीक है 1v1 हो ही रहा है तो एक और फटका अपन भी मार लेते हैं, लेकिन वैसा नहीं करना चाहिए था मुझे। कहाँ मैं हीरो बनने गया था और कहाँ मैं विलन बन के घर वापस जा रहा था। लेकिन एक चीज़ अच्छी हुई कि मैंने हमिंग बर्ड को ब्रीड किया। फिर डे 100 को सबसे पहले तो उस हरे वाले जानवर से लड़ा जिसने मुझे पहले डराया था। उसके बाद फिर मैंने एक डेजर्ट ढूंढा जहां पर फायर ड्रैगन से लड़ा एंड कैक्टस कलेक्ट किए। फिर घर आकर अपने लिए एक बैनर बनाया, अपने ड्रैगन को फुल ड्रैगन स्टील आर्मर पहनाया एंड उस पर बैनर लगाया एंड फिर पिग स्टेप सुनते सुनते लॉन्ग ड्राइव पर निकल गया।